serial YEH RISHTA KYA KEHLATA HAI में साल पाँच साल के बाद लगाएगी अभिरा की बेटी दादीसा को कॉल। जी हाँ दोस्तों, आने वाले ट्रैक में देखने को मिलने वाला है। शो में पाँच साल का लीप आ जाता है, दादीसा अपनी जिद नहीं छोड़ेगी और रोहित की खुशियों के लिए अरमान अभीरा घर छोड़कर चले जाएँगे और संजय का दबदबा होगा अभी पोदार फर्म पर। देखने को मिलने वाला है कहानी में बहुत इंटरेस्टिंग ट्विस्ट, जहां पर अभीरा और अरमान की बेटी हमेशा अपने परिवार के बारे में पूछते नजर आएगी और अभीरा अरमान अपने परिवार के बारे में कुछ भी नहीं छुपाएंगे और अपनी बे-, बेटी को पूरे संस्कारों के साथ परिवार के बारे में भी हमेशा अपडेट्स देते रहेंगे। देखने को मिलेगा कि चोरी चोरी चुपके चुपके यहाँ पर हम कोई कुछ परिवार के सदस्य अभीरा अरमान से बातें करते रहेंगे, कॉल से कनेक्ट रहेंगे। और यहाँ पर माधव जो कि अभीरा को अपनी बेटी जैसा मानता है, हमेशा ही उससे बातें करते रहेगा कॉल पर। और सबको पता होगा कि अभीरा और अरमान की एक बेटी भी है, लेकिन दादी का, दादीसा का दिल इतनी आसानी से नहीं पिघलेगा। लेकिन अपने खानदान की वारिस को जो है अभीरा और अरमान के पास देखकर कहीं ना कहीं दादीसा का भी कई बार ऐसा मन करेगा कि वो उस, वो परिवार भी उनके पास होता और हर त्योहार पर अभीरा और अरमान को याद करते हुए नजर आएंगी दादीसा। देखने को मिलेगा कि यहीं पर जो है दादीसा एक दिन चुपके से जब माधव बात कर रहा होता है तो दादीसा वो कॉल रिसीव कर लेती है जो अभीरा की बेटी का होता है और माधव चुपके से उनकी बातें सुन रहा होता है। जानबूझकर ही माधव ऐसी सिचुएशन क्रिएट करता है जिससे कि दादीसा का मिल, द-, जो दिल है वो पिघल सके उन दोनों के लिए, बच्ची की खातिर ही सही। और दादीसा जैसे ही कॉल रिसीव करेंगी उनका दिल, उनके आंखों में पहली बार आंसू होंगे अभीरा की और अरमान की बेटी की आवाज़ सुनकर, और वो उन्हें बड़ी दादीसा कह के पुकारेंगी। जी हाँ दोस्तों, देखने को मिलेगा कि दादीसा उसकी आवाज़ सुनकर ही पिघल जाएंगी। देखना दिलचस्प होगा उसके बाद पाँच साल बाद कैसे दादीसा अभीरा अरमान और अपनी परपोती को घर लेकर आती हैं।